समस्कार साथियों कैसे हूँ आप लोग मेरा नाम में जस्तरा सुनी आप देख रहें आपका अपना यूटूब चैनल जिसका नाम है वीडियो मिक्सिंग वड़ा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एक एक वड़िग एलबम डिजाइन सफक्टयार का एक रिव्यू लेक्ए हूँ आपके लिए बहुती संदार एलबम डिजाइन का सफ्ट व्यूर है और बहुती फास्ट काम करता है जैसे कि आप स्क्रीन के पर दीख पार है कुछ एल्बम की डिजाइन है जो हमनें डिजाइन कर करना चाहूं वैसे कर सकते हो बहुत ही मस्त मस्त है जो आप इसके अंदर एल्बूम डिजैनिक कर सकते हो लिक करना चाहूं तो भी कर सकते हो अगर पूरा इसमें वहारा है देखो तो आपको सारा मेटर समझ मेंद आदब आएगा अगर सफ्ट्वेर को पर्चेज करना चाहते हो तो इसकी ऑफिसियल वेबसाइट वह पी जाके पर्चेज कर सकते हो और में से संपर करोगे तो भी मैं भी आपको इसका कुई थर्ड पार्टी के तरू आपको दिला सकता हूं तो एल्बम क्विकर प्रो इस सफ्ट्वेर का नहां में इसको हम यूज मिले मैं खुद भी इसको यूज मिलता हूं क्योंकि यह सफ्ट्वेर बहुत ही मत सफ्ट्वेर है चलो आपको ओपन करके दिखाते हैं आपके पास कोई सा भी फोट्र स्वाप और उसको आप ऑप कर सकत दिखी इसमें आपके साफ में खूल गया मनें बाता है है किसमें सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बिनाना रहता है कि प्रोजेख्ट के जैसे अपने मिक्सिंग करते हैं इसमें cry car sencill कि अद्दimmer काम कर लेते हैं न नक्ष तइम उसको पूरा करने के लिए अपने को भी जहां से अपना खत्म किये था वहीं से आप कर सकते में तो इसमें भी सेम ऐसा ही है इसमें भी आपको क्या करना है create new पर क्लिक करना मालग किसी एक party का project बनाने नहीं जैसे मैं इस project का नाम देता हूँ जैसे video mixing वाला video mixing जो यह करके OK पर क्लिक कर देंगे तो खुल गया अब आपके सामने देख सकते कि इसके अंदर कंपणी ने जो ऑटोमेटिक कुछ टेंपलेट भी देखिए रखें 1238 के कुछ उटोमेटिक ही टैंपड बहुत अच्छी अच्छी टेंपलेट कंपणी है यह है और आप चाहतों मेनूली भी कर सकते हो इसके बाद कंपणी आपक बेगरांट्स भी कंपनी ने साहत में दिए पीएच्टी होता है अलग होता है उसके बाद में मस्क दिये हैं आपको जैसा कि आप देख पारेंगों कि यह मास्क दिये हैं कम्पनी आपको इन मास्क का भी यूज कर सकते हो सरकाल है क्रिटर है डेकोरेटिव है यूरूप है क्योंकि एक तो नमबर इसका फंक्शन ज़्यादा नहीं इसका ताम जाम इतना ज्यादा नहीं है अपने को पता बहुत सारे सॉफटर तो हजारों की संख्या में ताम जाम देजाए लेकिन अपने को पता जो कुछ लिमिटेट 10-12 फंक्शन होते हैं वही काम ले पाते हैं उसके अलावा इसके function नहीं है उसलिए ज्यादा critical use हो जाता है लेकिन इसको अपन critical use नहीं है इसका use है जो बहुत simple use है पहले हम आपको दिखाएंगी कि अब automatic mode में जो कैसे है जो album designing कर सकते हैं फिर जो बज्जार की PhD आती जो अपने पास latest PhD पढ़ी उसको अपन कैसे काम में ले सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर बना लिया है उसके बाद को photos का option मिलता है यहां पर add कर लो जिस folder में आपके photo पढ़े हो photo यहां पर अपने को add कर लेने हैं तो मैं जो photo add कर लेता हूं इसमें बोला कि सब फोल्टर को अपना सब फोल्टर पर क्लिक कर देंगे तो इसके अंदर है जो आप देख पाने को कि आटोमेटिक सीधा कर देगा आड़े तैड़े जैसे भी यह ओटोमेटिक सीधा कर लेगा जैसे एक्जामपल के लिए मैं को यह जो 10-15 फोल्टर फोल्ट कर लता हूं तो कंट्रोल के साथ मैं यह दबाएंगे चंट्रोल दबाके रखेंगे और photo के उपर के लिए करेंगे photo select होते लिए जितने photo select होगे या फोलों के फीछ दिखाएगा आपका कितने photo select हो चुके हैं कि मैं और भी photo इस में select कर लेता हूं पटा पटा जो में photo select कर लेता हूं यह photo है जो में select कर लिया लगभा 15 photo में select कर लिया अब आजाएंगे template के अंदर और आपको इस template को भी album के लिए यूज में लेना है उस template को आप जो select कर लेंगे जैसे मैं इसके आगे volume 2 के अंदर या volume 4 के अंदर मेरे को जैसे यह template लगाना है तो इस पर template को click कर दिया इस template को इसमें click कर दिया दो तीन चार पांस template कर दिया अब आपको right click करना इसमें लिखा हुआ है कि auto fill template इसको यहाँ पर click करके छोड़ देंगे तो है जो आपका templates है जो automatic खुल जाएंगे और automatic इसके अंदर आज फोटो कुछना replace होना चालू हो जाएंगे सब automatic तरीके से होगा तो मैं आपको दिखाता हूं कि यह automatic कैसे काम करता है झालू है झालू है झालू है झाल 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 यह फोटो इसके अंदर यूज हो चुके है जो फोटो इनके अंदर लग चुके है वह फोटो पे अटोमेटिक यूज लिखा हुआ आ जाएगा और आपको जो auto PSD हो automatically तयार हो चुकी है यह देख सकते हैं कि PSD है जो आपकी automatically तयार हो चुकी है फोटो अगरा गुस गए है लेकिन फोटो को आपको हलका सा adjust करना पड़ेगा थोड़ा सा उपर नीचे adjust कर लेंगे क्योंकि फ्रेम वगर आपको देखना पड़ता है अलका सा adjust करना और कुछ आपको connect जरूद नहीं है जैसे यह PSD है यह PSD है जो आपका फोटो अज़े automatically इसके अंदर select हो गए है बहुत ही smooth तरीके से फिर यह second तरकी PSD है अपने फोटो इतने ही select किये था कि फोटो कम ही select किये थे लेकिन जो फोटो select किये थे वह आपके set हो गए है अलका सा जो फोटो का adjust करना पड़ता है और आपका set हो जाते है यह PSD खुल तो गई है लेकिन अपने फोटो खतम हो गए थे इसलिए नहीं आई लेकिन जो PSD अपने यूज कर ली उसके उपर PSD बे यूज लिखावा जागा जैसे यह देख पारेंगे इन PSD को यूज कर चुके तो इन PSD बे यूज लिखावार ये PSD दुबारा यूज में नहीं होगी तो यह हो गए auto आपको बना के देगा बहुत ही अच्छे तरीके से अब यह सारी यह में बंद कर लेता हूं तो यह तो हो गया दोस्तों automatic तरीका अब मैं आपको बताओं कि market की PSD होती है उस पर आप है जो कैसे काम कर सकते हो तो market की PSD पर काम करने के लिए एक-एक PSD पर काम करना चाहोगी तो और भी अच्छा है तो यहां पर आपको मिलेगा एक फाइल का option यहां पर करना open पर क्लिक तो यहां पर आपके पास जो भी PSD वगरा पड़ी होगी न तो जैसे मेरे पास मैं आपको PSD दिखाता हूं कि जैसे मेरे पास यह PSD को पड़ी है इन PSD को जैसे मैं कोई यूज लेना चाहता हूं तो कैसे ले सकता हूं एक्जामल के लिए कोई भी PSD ले लेता हूं जैसे यह PSD मेरे open हो गई है तो उसके लिए अपने कोई स्ट कुछ नहीं करना जैसे कि मेरे पास यह photo पड़ी है इन photo को मैं यूज लेना चाहता हूं तो जैसे कि manually रूप में यूज लेना कि जैसे इस photo को मैं select कर दिया इसके उपर click कर दिया अगर clip के ओपर border वगिर आपका नहीं दिखार आपको पता नहीं कौन सा select हो ता आप view में चले जाओ व्यू में आनेक बाद show में आजाओ, show में layer as पे आजाओ तो आपका जो layer का as चलो और show हो जाएगा तो इस layer पे जैसे आपको यह select कर दो है अब दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप manually काम करना चाहते हो एक एक सीट के ऊपर तो कैसे काम कर सकते हो इसकी मदल से बहुत ही first काम कर सकते हो इसलिए आपको फाइल पे क्लिक करना open पे क्लिक करना है इसमें से जो आपके पास जो भी अब जैसे की देख पार है कि मेरे पास अलग बॉक्स के अंदर बने हुए है तो जैसे इस बॉक्स के अंदर है जो मेरे को कोई फोटो क्षाना एसके अंदर तो इस बॉक्स को सलेट करना फोटो पे आज यागा डबल किलिक कर दूंगा इस फोटो पे जो यूज लिखा ओ आ जाए गा Ou ओटोमेटिक ये फोटो आजो इसके अंदर बॉक्स के अंदर गुच जाएगा आप आखों के सामने देख पारेंगे कि जस्ट ये आपकी विदिन दो से तीन सेकंडों के अंदर ये जो बॉक्स इसके अंदर गुच जाएगा अब दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप अटोमेटिक ना करके मैनूली काम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं मरकेटकी शीट के साथ सब्सक्राइब अलग घर बोलते हैं तो अपने वॉटीकल अपने अपनेका अब्प टेड़र के अवायं है इस इमेज पर डबल किलिक करो तो यह इमेज आजो ओटोमेटिक एक बॉक्स के अंदर जो फिट हो जाएगी यह देखो और ओटोमेटिक ही सिधी हो जाएगी आपको उतना सिधा करने आड़ा करने तेड़े करने की जरूद नहीं है उसके बाद लग रहा है कि यह फोटो इसक इस इमेज के उपर है जो खाली डबल किलिक कर दो और आपको लेकर आने की बार बार अड़ेस्ट करने की जरूद नहीं है यह देख सकते हैं जैसे कि आपको इस बॉक्स के अंदर दूसरी फोटो घुसानी है तो इस बॉक्स को सेलेट कर लिया ज़िए नीचे आगे इस फो आपको लिए फोटो जो उसके अंदर घुच जाएगा जैसे नीचे फोटो यह फोटो जैसके अदर सेकता होागा ऑब यह आपको लग रहा है कि यहां पे एक गोगा ब्देर सेट हो जाएगा यह photo जो यहाँ पर set हो गया लेकिन फोटो जब बड़ा है अड्जस्ट नहीं कर पाई इसको अपने को थोड़ा सा अड्जस्ट करेंगे अड्जस्ट करेंगे यहाँ पर दाल सकते हैं यह उता एक तरहीत द्रका manual तो यह यहाँ पर दाल दिया यह आपकी कि सीट तयार होगी विदिन से एक से दो मिंटी अदर एक और सीट आपको वरके दिखाता हूँ कि तो एक बार यूज हो गया उस पर लिखा वाएगा यूजड फोटो है मुलो इसको दोबारा यूज में नहीं लेना है जैसे इस फोटो को इस फोटो को साना इस बॉक्स के अंदर फोटो पर डबल किलिक कर लो और ओटोमेटिक है जो आपका गुश जाएगा ऐसे आप फटा बॉक्स कर लीए हैं तो आपको अजयरें आप टुसरी इमेज है उपन कर लेता हूँ है कि यसे पीफिछ अच्छी प्युफिफदी फाइल कंख लेता हूं उसके आप एक यह बॉक्स है ऐसे करके बॉक्स है तो बॉक्स को आप shift के साथ में select कर लो तो जैसे ये box one box two box three box four box five box six box आपने select कर लिए हैं तो आपको आपको एक जाम दूसरी image लेके जैसे ये पांच image आपको लेनी है जैसे कि ये पांच image ठीक है जाद इनको लेनी है और right click and और single right click and और quick fill पर okay करके छोड़ देना है तो यह automatic है जो यह action लेगा और automatic है जो इसके अंदर है जो photo गुसा देगा आपके आखों के सामने ही देखेंगे कि यह within 3-4 second के अंदर है जो automatic तरीके से sheet के अंदर photo गुसा देगा आपके आखों के सामने ही देखेंगे बहुत जल्द यह photo गुसा के आपने को sheet ready करके देगे full automatic तरीके से तो यह देखिए यह आपने sheet के तयार हो चुकी है अभी आपको अलका सा इसको adjust कर लेना है जो भी आपको सही लगए अपने हिसाब से adjust कर लो और यह आपके sheet हो जाएगी को दूसरा photo लो double click करो automatic sheet के अंदर गुस जाएगा तो यह है एक automatic तरीका within second हो के अंदर ही आपको sheet है जो तयार हो जाएगी तो यह तो तरह तरीका अब मांगना है इसको photo को आपको touching watching करना है तो studio के option आता है इसके अंदर exposure बढ़ाना चाता है exposure बढ़ा सकते हो exposure कम जादे करन करना है तो within click करना shadow automatic, reduce brightness करना है, sign लगाना है, light brush करना है, अलका सा, level खोलना है तो सिधा level पर click कर तो automatic level खोल जाएगा, curve खोलना है तो और color balance करना है आपको और भी बहुत सारे option मिलेंगे, saturation करना है, fade करना है, auto soft touch करना है, auto soft touch करना है, automatic तो वह भी कर सकते है देखो इसके auto touching करना है, auto retouch करना है, retouch type करना, soft brush करना है, dodge and burn करना है, clarity बढ़न करना है, foundation है, white teeth करने है, lips करने, air color को सही करना है, eye shadow करना है, eye brow करना है, bright detail booster, यह सब आपके options को मिलते हैं, इसके अलावा आपको background change करने का option मिलता है, इसका ही replacement करना वो भी option मिलता है, लाइट के कोई effect डालन वो भी option मिलता है, मैंने इसमें add नहीं करके रखें, लेकिन आपको पूरा add करके मिलेगा, बाकि आप चाहते हो तो आपको पूरा special effect डालने है, vintage वगेरा, जो भी effect डालने हैं, वो भी effect इसके अंदर साथ में आपको मिलते हैं, बहुत सांदर सांदर effect आपको देखने को मिलत यह software purchase करना चाहते है, description नमर जिया वो भी आपको लगते हैं, और इसकी official website डिपोटेक उस पर जाके आप purchase करना चाहते हैं, तो भी कर सकते हैं, एक दम बढ़िया company है, genuine company है, और software बनाने हैं बहुत ही मेनद करती है, तो credit तो इस company को ही जाता है, उमीद करते हैं, यह software आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो, हम तब तक लिए जय ही, जय बारत!